नहीं है। योगी वही होता है जो सबका सुख दुख समझे। ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि प्रदेश की जनता यूपी के लिए किसको ज्यादा योग्य समझती है, परिवार वालों को या फिर बिना परिवार वालों को।
akhilesh yadav ने किसानों की हमदर्दी बटोरने के साथ साथ किसानों के मुद्दों को लेकर भी बीजेपी सरकार पर निशाना साधा।
सूखा के समय पर यहाँ पर बड़े पैमाने पे किसानों का नुकसान हुआ और ऐसी तस्वीर देखने को मिली कि जहां पर लोगों पर खाने को कुछ नहीं था। जिस समय समाजवादी सरकार थी, एक अंग्रेजी चैनल ने भी ये दिखा दिया कि यहां बुंदेलखंड में कुछ ऐसे लोग हैं जो घास की रोटी खा करके जीवन जीव, जी रहे हैं।
वहीं कोरोना के दौर में मजदूरों को हुई परेशानियों का जिक्र कर अखिलेश ने योगी हुकूमत को घेरने की कोशिश की।
तस्वीरें कौन भूल जाएगा जिस समय लॉकडाउन लगा था और हमारे मजदूर भाइयों को दूसरी जगह से आना पड़ रहा था, जो दूसरे प्रदेश में काम कर रहे थे उन प्रदेशों से जब लौट करके आए तो ऐसी तस्वीरें कभी नहीं देखी होंगी किसी ने। जब हमारे देश का बंटवारा हुआ तब भी ऐसा नहीं हुआ।
पिछले असेंबली इंतखाब में बुंदेलखंड में मुंह की खा चुके अखिलेश यहां नए इक्वेशन भी साधते नजर आए। बानपुर में महाराजा खेत सिंह के मुजस्समे की नकाब कुशाई कर उन्होंने बड़ा दाव खेला। वहीं अखिलेश के वार पर बीजेपी ने भी अखिलेश को आड़े हाथों लिया। बीजेपी ने ट्वीट कर अखिलेश पर पलटवार किया। बीजेपी ने ट्वीट कर लिखा, योगी जी के परिवार को लेकर परेशान मत होइए, उनके लिए तो पूरी रियासत ही उनका परिवार है। और हाँ, यूपी की आवाम भूली नहीं है कैसे आपने इख्तिदार के लिए अपने ही काबिल एहतराम वालिद से धोखा करके उनकी तौहीन की थी। 2022 के इंतखाबी जंग में बीजेपी के खिलाफ अखिलेश पूरे जोश खरोश से खड़े हैं और बुंदेलखंड की जमीन पर सूखती सपा को खाद पानी देने पहुंचे हैं। अब देखना ये होगा कि 2022 में इस इलाके में समाजवादी पार्टी हरियाली की जानिब लौटेगी या फिर से यहाँ कमल ही खिलेगा। Bureau report, Zee Media.
और अब ग्राफिक्स के जरिए समझे कि सभी सियासी जमातों के लिए बुंदेलखंड इतना अहम क्यों है। दरअसल यहाँ बुंदेलखंड पर सभी पार्टियों का फोकस है। बुंदेलखंड में कुल सात जिले आते हैं। बुंदेलखंड में 19 असेंबली सीटें हैं। 2017 में ये सभी 19 सीटों पर बीजेपी काबिज हुई थी। आजादी के बाद से चार दहाई तक congress काबिज थी बुंदेलखंड की सीटों पर। नब्बे की दहाई में बीएसपी ने congress को बेदखल किया। यहाँ पूरा फोकस दर्जा फहरिस्त जात पर रहता है।
दर्जाए फहरिस्त जात कुल आबादी का एक चौथाई हिस्सा है। बांदा और हमीरपुर में ब्राह्मणों के वोट अहम है। बांदा और झांसी में कुर्मी और कुशवाहा वोट अहम है। तो ये सियासी समीकरण है बुंदेलखंड का, जिसमें सात जिलों में उन्नीस सीटें आती हैं और दो हज़ार सत्रह की अगर बात करें तो दो हज़ार सत्रह में उन्नीस सीटों पर, यानी कि पूरी की पूरी सीटों पर बीजेपी ने कब्जा किया था। मुरादाबाद में प्रियंका गांधी की प्रतिज्ञा रैली को खिताब किया है और इस दौरान प्रियंका ने एक बार फिर से मुफ्त इलाज और किसानों के कर्ज माफ करने का वादा किया। साथ ही यहां सरकार पर निशाना साधते हुए ये भी कहा कि मुल्क और रियासत में महंगाई उरूज पर है। बीजेपी सरकार किसान नौजवान के लिए कुछ नहीं कर रही है। यूपी में तीन लाख लोग बेरोजगार हो गए हैं।
uttar pradesh में इस बार अवाम सिर्फ सरकार बदलने की ही नहीं, रियासत की तस्वीर बदलने की बात कर रही है। बत्तीस साल तक uttar pradesh के अवाम ने नफरत, बदउनवानी और गुंडागर्दी वाला राज झेला है। इस बार बात तरक्की की है, रोजगार की है, महंगाई कम करने की है, किसानों की खुशहाली की है, खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ की है।
की शान, मान और शान, भारत की इकलौती नेता आदरणीय प्रियंका गांधी जी आपके बीच में है। इमरान प्रतापगढ़ी जी और विनोद कुमार जी, रिजवान जी और हमारे साथी।
uttar pradesh में सांप्रदायिकता पर आधारित राजनीति और जातिवाद पर आधारित राजनीति इतनी भयानक है। सब सोचते हैं कि वे सांप्रदायिकता के आधार पर, जाति के आधार पर आपसे वोट मांगने आएंगे। आप देखेंगे कि आपके प्रतिनिधि हैं, आप सोचेंगे आपकी जाति के, आपके धर्म के, आपसे वोट मिल जाएगा और उनको कोई काम करने की जरूरत नहीं है।
मिशन यूपी पर सहारनपुर पहुंची प्रियंका गांधी प्रतिज्ञा रैली में हुकूमत पर जमकर बरसी। पिछली तीन दहाई से यूपी में congress सियासी जमीन तलाश रही है, लेकिन कमजोर तंजीम और बिखरते कुनबे से congress का लखनऊ पर राज करने का ख्वाब हकीकत में नहीं बदला। लेकिन दो हज़ार बाईस का असेंबली इंतखाब जीतने के लिए congress पूरा दमखम लगाती दिख रही है और पूरे सूबे में प्रतिज्ञा रैली के सहारे तंजीम को मजबूत करने में जुटी है। मुरादाबाद की प्रतिज्ञा रैली में प्रियंका गांधी ने अपने ससुराल का जिक्र कर इमोशनल कार्ड खेला।
ससुराल वालों, आपसे माफी चाहती हूँ, बहुत दिनों बाद आई हूँ। माफ हो कि नहीं?
आपके शहर ने मेरे परिवार को संरक्षण दिया, उनको खड़ा किया।
प्रियंका गांधी ने रैली में लोगों से मुत्तहिद होकर बीजेपी को हराने की अपील की। प्रियंका ने महंगाई, खवातीन और किसानों के मुद्दों पर योगी हुकूमत को घेरने की कोशिश की।
मेरे ससुर जी के पिता, आपकी शक्ति को कोई पहचान नहीं रहा है। पचास प्रतिशत आबादी है, पचास प्रतिशत बहुत बड़ा आंकड़ा होता है। सशक्त बनो, अपने हक के लिए खुद लड़ो। कारीगरों को दिहाड़ी की दिहाड़ी आधी हुई, कारोबारों में मंदी हुई, बिजली महंगी हुई, डीजल महंगा हुआ, कच्चा माल महंगा हुआ। इन तीन काले कानूनों के अलावा किसानों की बहुत बड़ी बड़ी समस्याएं हैं जिनको सरकार बार बार नकार रही है।
पंद्रह साल बाद अपनी ससुराल पहुंची प्रियंका गांधी को आज मुरादाबाद की जनता ने अपनी बहू की तरह प्यार दिया। इस प्रतिज्ञा रैली में आज मुरादाबाद में प्रियंका गांधी जमकर गरजी और इसके साथ साथ आधी आबादी के मुद्दों को लेकर के भी उन्होंने बड़ी बातें कही। अब देखने वाली बात यह होगी कि आने वाले 2022 विधानसभा चुनाव में क्या मुरादाबाद के साथ साथ uttar pradesh की जनता भी उनको इतना प्यार देगी या फिर ये सूखा इस बार भी जारी रहेगा।
2017 में congress ने समाजवादी पार्टी के साथ इत्तेहाद कर असेंबली का इंतखाब लड़ा था, लेकिन 2022 में congress ने किसी भी जमात से इत्तेहाद नहीं करने का फैसला किया है। हालांकि यूपी में congress के कई कद्दावर लीडरान हाथ का साथ छोड़ चुके हैं। कुल मिलाकर प्रियंका के कंधे पर ही congress को संजीवनी देने की जिम्मेदारी है। प्रियंका ने हिकमत अमली के तहत कई अहम ऐलानात भी किए हैं। अब प्रियंका का ये दाव 2022 में कितना फिट बैठता है, ये देखने वाली बात होगी। Bureau report, Zee Media.
और आइए अब आपको ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं कि मिशन यूपी पर प्रियंका गांधी किस तरह से खवातीन वोटर्स को लुभाने में मसरूफ हैं। ग्राफिक्स के जरिए समझिए कि क्या पूरी हिकमत अमली है प्रियंका गांधी की। यहाँ पर खवातीन वोटर्स पर congress का दाव, टिकटों में खवातीन को 40 फीसद हिस्सेदारी देने की बात कही है प्रियंका गांधी ने। इसके साथ ही तालिबात को स्मार्टफोन और स्कूटी देंगे, सालाना तीन मुफ्त गैस सिलेंडर दिए जाएंगे अगर congress की सरकार बनती है। इसके साथ ही खवातीन के लिए मुफ्त बस खदमात भी दी जाएगी। नए सरकारी आदादों में, आदाद शुमार में यहाँ ओहदों में माफ कीजिए चालीस फीसद रिजर्वेशन होगा। एक हजार रुपए की महीने की वृद्धा विधवा पेंशन दी जाएगी, आंगनवाड़ी और आशा कारकुनान को दस हजार रुपए दिए जाएंगे। खवातीन को लेकर प्रियंका गांधी बहुत ज्यादा सरगर्म नजर आ रही हैं और ये तमाम वादे खवातीन से उन्होंने किए हैं। जहां भी वो रैली करती हैं आधी आबादी को खिताब करती हैं और आधी आबादी से वो ये वादे करती हुई नजर आती हैं। साइलेंट वोटर uttar pradesh की सियासत में एक बड़ा अहम किरदार अदा करता है और वो साइलेंट वोटर है uttar pradesh की खवातीन। इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत, आदाब।
हेडलाइंस प्रेजेंट्स पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण, पेट सफा हर रोग दफा। एसोसिएट स्पॉन्सर पतंजलि गाय का देसी घी खाएं, मिलावट के जहर से अपने मासूम बच्चों व परिवार को बचाएं। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए महिलाओं की नंबर वन औषधि व टॉनिक हेम पुष्पा। एसोसिएट स्पॉन्सर सर्दी खांसी के लिए वैद्य ऋषि कासकल्प चटनी। राबता करें नब्बे एक सौ अड़तीस नब्बे एक सौ अड़तीस।
दिल्ली की आलूदगी पर मरकजी हुकूमत ने बनाई टास्क फोर्स, सुप्रीम कोर्ट को दी जानकारी, टास्क फोर्स होगी कानूनी ताकतों से लैस। राज्यसभा अरकान पार्लियामेंट की मुअत्तली पर पार्लियामेंट में हंगामा, मुअत्तल अरकान पार्लियामेंट ने दिया धरना, अपोजिशन जमातों के खिलाफ बीजेपी एमपीज ने भी खोला महाज। सत्तर ममालिक के इन्फिनिटी फोरम में बोले वज़ीर आज़म मोदी, हिंदुस्तान में तेजी से बढ़ रहा है डिजिटल लेन देन, टेक्नोलॉजी ने बदली हिंदुस्तानियों की जिंदगी।
जनूबी अफ्रीका से जयपुर लौटे चार लोग कोरोना पॉजिटिव, जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजे जाएंगे सभी सैंपल। बीकानेर में महीनों बाद दस लोग कोरोना पॉजिटिव। बिहार में मुजफ्फरपुर के आई हॉस्पिटल के खिलाफ एफआईआर, पैंसठ लोगों की मोतियाबिंद के ऑपरेशन में लापरवाही का इल्जाम। अब तक इन्फेक्शन की वजह से उन्नीस मरीजों की आंख निकालनी पड़ी। मथुरा में यमुना एक्सप्रेसवे पर तेज रफ्तार का कहर, हादसे में तीस पुलिस, तीन पुलिस एहलकारों समेत पांच लोगों की मौत। cm yogi ने जताया अफसोस, जख्मियों के मुफ्त इलाज की हिदायत। नाज़रीन, खैर मकदम है आपका Zee Salaam के इस बुलेटिन में आपके साथ मैं हूं मुमताज खान। सीधे रुख करेंगे uttar pradesh के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ का।
अंकों से उसने इसमें अर्जित किया। और जब मेरे साथ उसका संवाद हो रहा था तो वह बहुत अच्छे ढंग से लगता ही नहीं था कि कभी वह मूक बधिर रही होगी। यानी चीजें दिखाती हैं। सरकार कॉन्क्लेव प्लांट के लिए छह लाख रुपए राज्य सरकार उन्हें उपलब्ध करा रही, सहायता के लिए उपलब्ध करा रही है। अनेक ऐसी योजनाएं वर्तमान में चल रही हैं जिन योजनाओं का लाभ अगर हम उन सभी पीड़ित परिवारों को उपलब्ध करवा सकें या संस्थाओं को उपलब्ध करा सकें तो उन्हें भी सामान्य मनुष्य के रूप में अपना जीवन आगे बढ़ाने में मदद मिल सकती है। प्रदेश के अंदर चाहे वह दिव्यांगजनों की पेंशन की राशि को बढ़ाने का कार्य रहा हो, राज्य सरकार ने दो हज़ार सत्रह में इस कार्य को आगे बढ़ाया। कुष्ठावस्था पेंशन को ढाई हजार करने का कार्य भी प्रदेश में वर्तमान में चल रहा, प्रदेश सरकार वर्तमान में उपलब्ध करवा रही है। और कृत्रिम अंग उपकरण वितरण के लिए भी प्रदेश सरकार धनराशि उपलब्ध कराती है। मोटराइज्ड ट्राईसाइकिल के लिए भी, दिव्यांग जनों की शादी के लिए भी राज्य सरकार के स्तर पर अगर वह चालीस फीसदी दिव्यांग है तो दंपति को दिव्यांग होने की स्थिति में पंद्रह हजार रुपये, युवती के दिव्यांग होने पर यानी युवक के पंद्रह हजार, युवती के बीस दिव्यांग होने पर बीस हजार और दोनों अगर दिव्यांग हैं तो पैंतीस हजार रुपये की धनराशि प्रोत्साहन स्वरूप प्रदेश सरकार उन्हें उपलब्ध करवाती है। ऐसे ही अगर कोई दिव्यांगजन स्वयं का व्यवसाय आगे बढ़ाना चाहता है तो दुकान निर्माण के लिए बीस हजार रुपये, कोई स्ट्रीट वेंडर के लिए अपना कार्य करना चाहता है, दस हजार रुपये की राशि भी उन्हें प्रदान करती है। इसी प्रकार से तमाम अन्य सर्जरी आदि के कार्य के लिए भी प्रदेश सरकार उन्हें दस हजार रुपये तक की राशि उपलब्ध कराती है। और यही नहीं, दिव्यांगजन को हम लोगों ने प्रदेश में uttar pradesh परिवहन निगम की बसेज में निःशुल्क यात्रा की सुविधा उपलब्ध करवाई है। डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय में पचास सीटें दिव्यांग जनों के लिए आरक्षित की गई हैं और उन्हें इस बात के लिए जिससे उनको अपनी डिग्री लेने में और समाज में सम्मानजनक स्थान प्राप्त करने में मदद मिल सके। यही नहीं, आप सब जानते हैं, अभी जैसे विभाग के मंत्री सुनील राजभर जी बता रहे थे कि प्रदेश सरकार ने यह भी तय किया भारत सरकार की तर्ज पर ही कि दिव्यांगता की कैटेगरी को, जो कि पहले सात कैटेगरी जानी जाती थी, उसको इक्कीस तक पहुंचाने और साथ-साथ उन्हें शासकीय सेवाओं में आरक्षण की स्थिति का लाभ मिल सके, इसके दायरे को बढ़ाने का कार्य भी प्रदेश सरकार ने किया है, जो प्रदेश के अंदर वर्तमान में लागू हो चुका है। प्रदेश के अंदर तमाम अन्य कार्यक्रम दिव्यांगजनों के लिए वर्तमान में सरकार के द्वारा प्रारंभ किए गए हैं। आज जब हम लोग इस अवसर पर यहाँ एकत्र हैं, मैं इस अवसर पर केवल आपसे एक बात कहना चाहूंगा कि जितने भी हमारे दिव्यांगजन हैं और जो संस्थाएं इस फील्ड में काम कर रही हैं, वे शासकीय संस्थाएं भी होंगी, स्वयंसेवी संस्थाएं भी होंगी, धर्मार्थ संस्थाएं भी होंगी। मेरा उन सबसे अपील होगा कि एक बहुत पुण्य के कार्य के साथ जुड़े हुए हैं और इस पुण्य के कार्य के साथ जोड़ते हुए उन्हें मानवीय संवेदना का परिचय देते हुए शासन की योजना का लाभ अधिक से अधिक व्यक्ति तक पहुंचाने के लिए अपना योगदान देना चाहिए। और जैसा कि वे कार्य कर रहे हैं, उनके इन कार्य के लिए केंद्र और प्रदेश सरकार उन्हें पुरस्कृत भी करती है। आज के इस अवसर पर मैं सभी दिव्यांगजनों को विश्व दिव्यांग दिवस की हृदय से बधाई देता हूं, अपनी शुभकामनाएं देता हूं और आप सबको आश्वस्त करता हूं कि राज्य सरकार आप सबके कल्याण के लिए भरपूर सहयोग करेगी, हर प्रकार का सहयोग करने के लिए पूरी प्रतिबद्धता के साथ कार्य करेगी। आप सबके प्रति मेरी शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।
आपने सुना uttar pradesh के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ को। और आगे बढ़ते हुए आपको बता दें कि लखनऊ में आलमी यौम माजूर पर आज डॉक्टर शकुंतला मिश्रा कौमी बाज़ आबादकारी यूनिवर्सिटी में रियासती सतह पर अवार्ड तकरीब मुनक़िद की गई। प्रोग्राम में cm yogi ने शिरकत की और अवार्ड तकसीम प्रोग्राम में सीएम ने माजूरों के लिए अहम काम करने वाले अफराद और इदारों को रियासती एजाज़ से सरफराज किया। इस दौरान cm yogi ने
सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति का।
तकरीर की दो और रियासत के चौदह माजूरों को भी एजाज़ दिया। इस दौरान सीएम ने कहा कि इदारे माजूरों को सरकार की स्कीम से जोड़े, पैरालंपिक खिलाड़ियों को मदद मिले तो खिलाड़ी और बेहतर करेंगे। सीएम ने कहा कि पैरालंपिक खिलाड़ियों को हमने एजाज़ दिया, अब हम हर जिले में मुफ्त मोटराइज्ड ट्राईसाइकिल देंगे।
भारत सरकार के सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के साथ मिलकर के हरेक जनपद में दिव्यांगजनों के लिए कृत्रिम अंग उपकरण वितरण के विशेष कार्यक्रम भी आयोजित कराए। वर्तमान में हम उन तमाम दिव्यांगजनों को जिनके पास मोटराइज ट्राईसाइकिल नहीं थी, उन्हें मोटराइज ट्राईसाइकिल देने की कार्रवाई को आगे बढ़ा रहे हैं और हमने सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के साथ संवाद बनाकर के प्रयास प्रारंभ किया है कि लगभग हर जनपद में 100 मोटराइज ट्राईसाइकिल प्रदेश के अंदर वितरण के लिए उपलब्ध करवाई जाए और इस पर कार्रवाई युद्ध स्तर पर चल रही है।
और लखनऊ के ग्लोबल पार्क में मुनक़िद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के यौम पैदाइश प्रोग्राम में शिरकत की cm yogi ने। इस दौरान सीएम ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सलाम किया और प्रयागराज में national law university Rajendra Prasad के नाम पर होने की बात कही। बता दें आपको कि प्रयागराज में नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी बन रही, जिससे सरकार ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम पर बनाने का फैसला किया।
आज के इस अवसर पर मैं भारत माता के इस महान सपूत, भारत के संविधान सभा के अध्यक्ष और देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के श्री चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। जय हिंद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का व्यक्तित्व बहुत विराट था, वे महान थे और अपनी महानता के कारण ही आज उनके जन्म दिवस को सरकार ने इस बात को यहां पर तय किया है कि uttar pradesh के अंदर बनने वाला हमारा नया नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी का नाम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के नाम पर होगा और वह कार्य हमने प्रयागराज में प्रारंभ कर दिया है।
वहीं लखनऊ में मुनअकिद गति शक्ति नेशनल मास्टर तकरीब में cm yogi ने शिरकत की, जहां उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि गति शक्ति से इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूती मिलती है। हमारी हुकूमत तीन लाख करोड़ की तजवीज़ को ज़मीन पर उतार रही है। इसके साथ ही सीएम ने कहा कि यूपी में गुज़िश्ता साढ़े चार साल में एक भी दंगा नहीं होने से भी हमें फ़ायदा मिला है। हमने पूरे निज़ाम को बदलने का काम किया। साढ़े चार साल में नौ एयरपोर्ट काम करने लगे हैं। इसके साथ ही यूपी की मईशत को मजबूत बनाने में एक्सप्रेसवे मददगार रहा है।
यहाँ के राजस्व को बढ़ाने में और फिर प्रदेश के अन्य कार्यक्रमों को आगे बढ़ाने का कार्य किया। प्रदेश की बेहतर कानून व्यवस्था ने इसमें एक बड़ा योगदान दिया। 2015-16 में Uttar Pradesh ease of doing business में चौदहवें स्थान पर था और आज मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि समयबद्ध ढंग से किए गए प्रयासों का परिणाम है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में uttar pradesh नंबर दो स्थान पर देश के अंदर वर्तमान में है।
झांसी में समाजवादी पार्टी के सदर akhilesh yadav ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर योगी सरकार पर जम, जमकर हमला बोला। अखिलेश ने कहा कि बीजेपी की सरकार सिर्फ नाम बदलने का काम कर रही है और इस बार अवाम नाम बदलने वालों को बदल देंगे। इसके साथ ही भगवान कृष्ण वाले बयान पर अखिलेश ने कहा कि भगवान कृष्ण हम सबके लिए हैं। akhilesh yadav ने कहा कि बुंदेलखंड के अवाम ने बीजेपी को जमकर वोट दिए थे, लेकिन उन्हें बदले में कुछ नहीं मिला। डबल इंजन की सरकार ने बुंदेलखंड के लिए कुछ नहीं किया।
ये नाम बदलने वाली राजनीति और काम दूसरों का अपना बताने वाले लोग, नाम बदलने वालों को जनता बदल देगी और बदलाव की जो लहर चली है, बदलाव की तरफ जनता चली है, इनको uttar pradesh से हटाने का काम करेंगे। 100 से 112 कर दिया, 100 से 112, 100 से 112 से कौन सा लाभ पहुंच गया? तुष्टीकरण की राजनीति है ये, तुष्टीकरण नहीं, ये दूसरों पे आरोप लगाते थे तुष्टीकरण का, ये तुष्टीकरण नहीं, ये दुष्टीकरण है, ये दुष्टीकरण है, दुष्टीकरण। भगवान कृष्ण हम सबके हैं, कोई ऐसा नहीं यहाँ होगा पंडाल में या यहाँ, यहाँ पर जो भगवान कृष्ण को नहीं मानता। हम तो इतना ही जानते हैं कि भगवान को वही याद करता है जो तकलीफ और परेशानी में होता है। उनको इतनी परेशानी तकलीफ है कि जनता ने मन बना लिया है जनता ने मन बना लिया है, किसान ने, नौजवान ने, व्यापारी ने मन बना लिया है, इनका सफाया होगा।
इस बीच आगरा से एक अफसोसनाक खबर दे दें आपको, एक ही घर के तीन लोगों की मौत से हड़कंप मच गया। फांसी के फंदे पर लटकी हुई मिली शौहर की लाश और मुर्दा हालत में जमीन पर अहलिया की लाश मिली। बच्ची की अस्पताल ले जाते वक्त मौत हो गई। एक बच्ची की हालत नाजुक है। मौके से पुलिस ने सुसाइड नोट बरामद किया है। सिकंदरा थाना इलाके के शास्त्रीपुरम का ये मामला है। ये बड़ा अपडेट देख रहे हैं आप आगरा से इस वक्त का। एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत से हड़कंप मच गया इस इलाके में। आपको बता दें कि सिकंदरा थाना इलाके का ये मामला है। यहाँ शौहर की लाश फांसी के फंदे पर लटकी हुई मिली, जबकि अहलिया की लाश जमीन पर पड़ी थी। एक बच्चे की अस्पताल ले जाते वक्त मौत हो गई और एक बच्चे की हालत तशवीशनाक बनी हुई है। तस्वीरें इसी परिवार की आप देख रहे हैं अपने टीवी स्क्रीन पर।
आज सुबह जब इनका नौकर आया तो योगेश मिश्रा और उनकी पत्नी दोनों यहाँ पर मृत अवस्था में थे। एक सुसाइड नोट भी था। उन दोनों को यहाँ से पंचायतनामा पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। फॉरेंसिक जो टीम है वो भी यहाँ पर आई और डॉग स्क्वाड भी यहाँ पर आया। इसके उपरांत ये पता चला कि इनकी दो बेटियां भी जो जगदीशपुरा में इनका मकान है जहाँ रहते थे वो अचेत अवस्था में थी, उन्हें हॉस्पिटलाइज किया गया, जिसमें छोटी बेटी हॉस्पिटल में घोषित की गई है और बड़ी जो बेटी है उसका इलाज चल रहा है, अभी ठीक है। पूरे घटनाक्रम के बारे में पूरी तफ्तीश की जा रही है और अभी जब बेटी ठीक हो जाएगी तो सारी चीजें सामने आएंगी।
और दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने कहा कि अभी तक हमारी सरकार बनने के बाद पिछले सात सालों में दो लाख पिछहत्तर हजार सीसीटीवी कैमरे दिल्ली में लग चुके हैं। पूरी दुनिया में आज की तारीख में दिल्ली नंबर वन है इस मामले में और किसी शहर के मुकाबले में दिल्ली नंबर वन है। एक इदारे ने सर्वे करवाया था, उसके मुताबिक एक हजार आठ सौ छब्बीस सीसीटीवी कैमरे हर एक मील के अंदर दिल्ली में लगे हैं, जबकि दूसरे नंबर पर लंदन आता है जहां एक हजार एक सौ अड़तीस कैमरे फी मील लगे हुए हैं। हम सीसीटीवी के मामले में लंदन, न्यूयॉर्क और पेरिस से बहुत आगे हैं। सीएम केजरीवाल ने कहा कि हमारे मुल्क में दूसरे नंबर पर चेन्नई आता है। जब से ये कैमरे लगे हैं तब से खवातीन की सिक्योरिटी में इजाफा हुआ है। इससे जराइम सॉल्व करने में पुलिस को बहुत मदद मिल रही है, क्योंकि सीसीटीवी कैमरे में जुर्म पकड़ा जाता है। अब एक लाख चालीस हजार सीसीटीवी कैमरे और लगाए जाएंगे और इसके बाद दिल्ली में कुल चार लाख पंद्रह हजार सीसीटीवी कैमरे हो जाएंगे। केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली में सीसीटीवी कैमरे लगाने में मरकजी सरकार ने बहुत रुकावट डाली थी। केजरीवाल ने यह भी कहा कि उम्मीद करते हैं कि इतने सारे कैमरे लगने के बाद दिल्ली के लोगों की सिक्योरिटी बढ़ेगी और दिल्ली में लोग खुद को महफूज महसूस करेंगे।
दिल्ली में अभी तक हमारी सरकार बनने के बाद पिछले सात साल में दो लाख पचहत्तर हजार सीसीटीवी कैमरे पूरे दिल्ली में लग चुके हैं। कोने कोने में, सड़कों पे, पब्लिक प्लेसेस में, आरडब्ल्यूएस में, कॉलोनीज़ में, मोहल्लों में, गलियों में, स्कूलों में दो लाख पचहत्तर हज़ार सीसीटीवी कैमरे लग चुके हैं। पूरी दुनिया में आज की डेट में दिल्ली नंबर वन है। पर स्क्वायर किलोमीटर कितने कैमरे हैं किसी शहर में, इसमें दिल्ली पूरी दुनिया में नंबर वन है। डेढ़ सौ शहरों का एक संस्था ने सर्वे कराया था, उसमें दिल्ली नंबर वन है। पर स्क्वायर मील में दिल्ली में 1826 कैमरे हैं, ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं। 1826 कैमरे दिल्ली में पर स्क्वायर माइल, पर स्क्वायर मील। नंबर टू पे लंदन आता है, 1138 कैमरे हैं लंदन में, मतलब बहुत दूर है। सेकंड प्लेस लंदन की है बहुत। तो हम London, New York, Singapore, Paris, इन सबसे दिल्ली आगे है, बहुत आगे है, मतलब कोई कंपैरिजन ही नहीं है। दिल्ली बहुत आगे है। सीसीटीवी कैमरे इतने लगा चुके हैं हम दिल्ली में। हमारे देश में देखें तो सेकंड नंबर पे चेन्नई आता है दिल्ली के बाद, और चेन्नई से तीन गुना ज़्यादा कैमरे हैं हमारे दिल्ली में। मुंबई से ग्यारह गुना ज़्यादा कैमरे हैं दिल्ली में। जब से ये कैमरे लगाए हैं उससे महिलाओं की सुरक्षा में इजाफा हुआ है, महिलाएं सेफ फील करने लगी हैं। और दूसरा, ओवरऑल पुलिस को अब अपराध सॉल्व करने में बहुत मदद मिलती है, क्योंकि जहां भी कोई अगर अपराधी जाता है तो उसकी सीसीटीवी में फुटेज आ जाती है, तो अपराध सॉल्व करने में पुलिस को बहुत मदद मिलती है। आज मैं खुशखबरी आपके लिए ये लेके आया हूँ कि हम एक लाख चालीस हज़ार कैमरे और लगाने जा रहे हैं दिल्ली में। दो लाख पचहत्तर हज़ार लग चुके हैं, एक लाख चालीस हज़ार और लगाने जा रहे हैं। फेज़ टू कैमरे लगाने का शुरू हो रहा है। इसके बाद दिल्ली में टोटल चार लाख पंद्रह हज़ार कैमरे हो जाएंगे। तो जैसा मैंने बताया, ऑलरेडी हम नंबर वन हैं, इसके बाद तो हम बहुत ज़्यादा पूरे दिल्ली में कैमरे हो जाएंगे।
ट्विटर ने प्रोपेगेंडा फैलाने वाले ट्वीट हैंडल्स पर कार्रवाई करते हुए तकरीबन 3,500 अकाउंट्स को बैन कर दिया। बंद किए गए अकाउंट ज्यादातर रूस और चीन से मुतालिक थे। ट्विटर ने अपने एक बयान में कहा कि अकाउंट चीन में कम्युनिस्ट पार्टी का प्रोपेगेंडा फैलाते थे। फेसबुक ने भी अपने एक बयान में कहा था कि वो चीन के 500 प्रोपेगेंडा फैलाने वाले अकाउंट्स को बैन करेगा। तो ट्विटर ने 3,500 अकाउंट्स को बैन किया है। इन पर प्रोपेगेंडा फैलाने का इल्जाम है और इनमें से ज्यादातर अकाउंट्स चीन और रूस से ताल्लुक रखते हैं। ट्विटर ने अपने एक बयान में कहा कि अकाउंट चीन में कम्युनिस्ट पार्टी का प्रोपेगेंडा फैलाते थे। फेसबुक ने भी अपने एक बयान में कहा था कि वो चीन के 500 प्रोपेगेंडा फैलाने वाले अकाउंट्स को बैन करेगा।
और आप बता दें कि अमेरिका में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के अब तक आठ केस मिल चुके हैं और दुनिया भर में कोरोना के इस नए वेरिएंट के पौने चार सौ से ज्यादा केस हैं। 26 नवंबर को छह ममालिक में ओमिक्रॉन के मरीज थे। 30 नवंबर आते आते 14 ममालिक में ओमिक्रॉन पहुंच चुका था और 2 दिसंबर तक दुनिया के 30 ममालिक में ओमिक्रॉन पहुंच गया है। इसकी रफ्तार का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि महज सात दिन में ही ये 30 ममालिक में दस्तक दे चुका है। पहले कैलिफोर्निया, फिर मिनेसोटा और अब कोलोराडो। अमेरिका में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के अब तक आठ केस मिल चुके हैं और दुनिया भर में कोरोना के इस नए वेरिएंट के पौने चार सौ से ज्यादा केस मिल चुके हैं। खौफ का आलम यह है कि अमेरिका ने सख्त ज़ाब्ते नाफिज करना शुरू कर दिए हैं। हालात का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि अमेरिका के सदर जो बाइडन ने नई ट्रैवल एडवाइजरी जारी की है। उन्होंने कहा है कि अमेरिका आने वालों के पास सफर से एक दिन पहले की कोविड जांच नेगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए। मुसाफिर ने चाहे कोरोना का टीका लिया हो या किसी भी मुल्क का रहने वाला हो, उसे इस जाब्ते की पासदारी करनी होगी। नया जाब्ता अमेरिका के शहरियों के साथ साथ सभी गैर मुल्की शहरियों पर भी नाफिज होगा। जो बाइडन ने फैमिली वैक्सीनेशन क्लिनिक के आगाज का ऐलान किया। इन सभी क्लिनिक्स में पूरे परिवार के वैक्सीनेशन की सहूलत होगी। इसके साथ ही बालिगों के लिए बूस्टर और बच्चों के लिए भी वैक्सीन की सहूलत होगी। दुनिया भर के ममालिक अफ्रीकन ममालिक से आमद रफ्त बंद करने लगे हैं, अपनी सरहदें सील करने लगे। आलमी इदारा सेहत को कहना पड़ा कि ट्रैवल बैन से ओमिक्रॉन का इन्फेक्शन रोक पाना मुमकिन नहीं, तब जाकर कुछ ममालिक ने एहतियात के इकदामात बढ़ाए। फिर भी 26 नवंबर को छह ममालिक में ओमिक्रॉन के मरीज थे। 30 नवंबर आते आते चौदह ममालिक में ओमिक्रॉन पहुंच चुका था और 2 दिसंबर तक दुनिया के 30 ममालिक में ओमिक्रॉन पहुंच गया है। ये खौफ इसलिए और ज्यादा है क्योंकि इस नए वेरिएंट के असर के बारे में अभी तक कुछ ज्यादा जानकारी नहीं मिल पा रही है।
Fortunately, the virus passes in people, um, and the virus is in countries, in 23 countries now, and so that virus is uh, available to many already. But travel bans do have a negative impact on the ability to ship samples out of a country.
डर की एक बड़ी वजह और भी है, वो ये कि मुकम्मल टीकाकारी के बाद भी लोग इस वायरस के नए वेरिएंट से इन्फेक्टेड हो रहे हैं। अब वैक्सीन के फिर से इवैल्यूएशन की बात हो रही है, यानी नए दुश्मन से लड़ने के लिए नए हथियार की जरूरत पड़ सकती है। Bureau report, Zee Media.
वहीं जनूबी अफ्रीका मेडिकल एसोसिएशन की सदर डॉक्टर एंजेलिक क्वेट्जी ने कहा है कि ओमिक्रॉन के अलामत डेल्टा से मुख्तलिफ हैं।
Actually shocked because uh, I didn't expect it, as we haven't seen quite a few for a, quite a few weeks um, COVID patients anymore, our infectivity rate. So I just decided to test a patient coming in with um, uh, so symptoms that was not typical of a, a normal um, viral infection.
उधर ब्रिटेन और जनूबी अफ्रीका में कोरोना के रिकॉर्ड मामले सामने आए हैं। ब्रिटेन में एक ही दिन में तिरपन हजार नौ सौ पैंतालीस केस सामने आए हैं। सत्रह जुलाई के बाद ये ब्रिटेन में एक दिन में आए सबसे ज्यादा कोरोना केस हैं, जबकि जनूबी अफ्रीका में एक ही दिन में ग्यारह हजार पांच सौ पैंतीस केस दर्ज किए गए। इन चौबीस घंटों में जनूबी अफ्रीका में कोरोना से चवालीस मरीजों की मौत हो गई। आदाद शुमार के मुताबिक ब्रिटेन में दो आशारिया आठ फीसद की रफ्तार से नए केस आ रहे हैं, लेकिन राहत की बात यह है कि कोरोना से होने वाली अमवात के आदाद शुमार में तीन फीसद की कमी आई। तो ब्रिटेन और जनूबी अफ्रीका के हवाले से ये तमाम अपडेट आपको दे रहे हैं हम कोरोना के मद्देनज़र। आपको ये भी बता दें कि जो जनूबी अफ्रीका में एक ही दिन में ग्यारह हजार पाँच सौ पैंतीस केस दर्ज किए गए हैं और सत्रह जुलाई के बाद ब्रिटेन में एक दिन में तिरपन हजार नौ सौ पैंतालीस केस सामने आए। और इसी के साथ इस बुलेटिन में बस इतना ही। दें इजाजत।
एक रहो, नेक रहो, याद रहे जो बट गया वो छट गया। अगर बनना है एक मजबूत हिंदुस्तान का अंग तो चलो संग। वक्त का तकाजा है, मिलाओ हाथ, चलो साथ। Together we are building a new India. Zee Salaam, Hindustan की उम्मीद।
हेडलाइंस प्रेजेंट्स पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण, पेट सफा हर रोग दफा। एसोसिएट स्पॉन्सर पतंजलि गाय का देसी घी खाएं, मिलावट के जहर से अपने मासूम बच्चों व परिवार को बचाएं। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए महिलाओं की नंबर वन औषधि व tonic Hem Pushpa. Associate sponsor सर्दी खांसी के लिए वैद्य ऋषि कासकल्प चटनी। राबता करें नब्बे एक सौ अड़तीस नब्बे एक सौ अड़तीस।
दिल्ली की आलूदगी पर मरकजी हुकूमत ने बनाई टास्क फोर्स, सुप्रीम कोर्ट को दी जानकारी, टास्क फोर्स होगी कानूनी ताकतों से लैस। राज्यसभा अरकान पार्लियामेंट की मुअत्तली पर पार्लियामेंट में हंगामा, मुअत्तल अरकान पार्लियामेंट ने दिया धरना, अपोजिशन जमातों के खिलाफ बीजेपी एमपीज ने भी खोला महाज। सत्तर ममालिक के इन्फिनिटी फोरम में बोले वजीर आजम मोदी, हिंदुस्तान में तेजी से बढ़ रहा है डिजिटल लेन देन, टेक्नोलॉजी ने बदले हिंदुस्तानियों की जिंदगी। जनूबी अफ्रीका से जयपुर लौटे चार लोग कोरोना पॉजिटिव, जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजे जाएंगे सभी सैंपल। बीकानेर में महीनों बाद दस लोग कोरोना पॉजिटिव। बिहार में मुजफ्फरपुर के आई हॉस्पिटल के खिलाफ एफआईआर, पैंसठ लोगों के मोतियाबिंद के ऑपरेशन में लापरवाही का इल्जाम, अब तक इन्फेक्शन की वजह से उन्नीस मरीजों की आंख निकालनी पड़ी। मथुरा में यमुना एक्सप्रेसवे पर तेज रफ्तार का कहर, हादसे में तीन पुलिस एहलकारों समेत पांच लोगों की मौत। cm yogi ने जताया अफसोस, जख्मियों के मुफ्त इलाज की हिदायत।
आदाब, मैं हूं इरफान शेख और आप देख रहे हैं Zee Salaam. आज हमारे साथ एक सीनियर लीडर हैं। आ, मोदी जी कहते हैं कि वोकल फॉर लोकल, लेकिन हमारे पास एक ऐसे लीडर हैं जो लोकल भी है और बहुत ही वोकल है। इतना वोकल जब वो बोलते हैं राज्यसभा में तो सिर्फ हिंदुस्तान ही नहीं पूरा दुनिया उनको सुनता है और ये दिल की बात कहते हैं। मन की बात ये ज़रूर सुनते हैं लेकिन दिल की बात कहते हैं। जी हाँ, मैं संजय सिंह साहब की बात करता हूँ, कर रहा हूँ। राज्यसभा में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है और आम आदमी पार्टी की तरफ से इन्हें जो जिम्मेदारी मिली है वो ओ you are पे बेस्ड है, उड़ीसा, uttar pradesh, राजस्थान। बहुत बहुत स्वागत है संजय जी।
नमस्कार और आपके दर्शकों को नमस्कार।
आ, आप बहुत ही बेबाक कहते हैं और पार्लियामेंट में अभी जिस हिसाब से सस्पेंशन का एक दौर चला, मेरे ख्याल से राज्यसभा में पहली बार ऐसा हुआ है कि इतने सारे लोगों को सस्पेंड कर दिया गया है, ऑलमोस्ट ट्वेल्व।
देखिए, पहली बात तो ये हमें समझना होगा कि संसद बनी किस लिए है। संसद इस देश के लोकतंत्र की सबसे बड़ी पंचायत है और वहां पर हम लोग गए हैं जनता के बुनियादी मुद्दों को उठाने के लिए। कई बार हमारे ऊपर सवाल उठाया जाता है कि आप हंगामा करते हैं, आप सदन की कार्रवाई बाधित करते हैं। तो क्या हम अपना बंगला बनाने के लिए सदन की कार्रवाई बाधित करते हैं, या मुझे सरकार से कोई जमीन और प्लाट चाहिए जिसके लिए मैं सदन की कार्रवाई बाधित करता हूं? नहीं। अगर आप किसान के खिलाफ कोई बिल पार्लियामेंट में लेके आएंगे, हम पहले अपने सीट से खड़े होकर आपसे अनुरोध करेंगे कि इस बिल को मत लाइए, फिर बेल में जाएंगे, नारे लगाएंगे, सदन की कार्रवाई बाधित होती है, फिर चर्चा होती है कि भाई आप इस बिल को वापस लीजिए। अगर सरकार मान जाती है तो चर्चा चलती है, नहीं मानती है तो विरोध और बढ़ता है। सदन को चलाने की जिम्मेदारी सरकार के ऊपर होती है, और यह मैं नहीं कह रहा हूं, यह बयान है आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी का। जब वो देश के प्रधानमंत्री थे तब उन्होंने कहा था देश की संसद को चलाने की जिम्मेदारी बहुमत दल की है। और अरुण जेटली जी जब राज्यसभा में विपक्ष के नेता थे तो वो कहते थे कि डिसरप्शन से, यानी संसदीय परंपरा है, लोकतंत्र को, लोकतंत्र में अधिकार है कि आप सदन की कार्रवाई को बाधित करें और कंट्री के इंटरेस्ट में बाधित करें। तो अगर हमने कभी भी अपने व्यक्तिगत इंटरेस्ट में सदन की कार्रवाई को बाधित किया हो तब तो मैं दोषी हूं। और आप उठा के जब चाहते हैं निलंबित कर देते हैं, जब चाहते हैं मार्शल से घसीट के बाहर कर देते हैं, और बाहर क्या पिक्चर बनाते हैं, देखो साहब हम तो बड़े अच्छे हैं, ये लोग सदन नहीं चलने दे रहे हैं। अरे भाई मेरा व्यक्तिगत क्या झगड़ा है? लेकिन जब आप रेल बेचेंगे, सेल बेचेंगे, कोल बेचेंगे, बीपीसीएल बेचेंगे, सड़क, बिजली, पानी सब कुछ बेच देंगे, एलआईसी बेचेंगे, बैंक बेचेंगे, हम किस लिए गए हैं वहां पे? चुपचाप बैठ के सारी बातें बर्दाश्त करने के लिए गए हैं? मैं अपनी भूमिका ऐसी नहीं देखता हूं, और इसलिए जो ये निलंबन की कार्रवाई बारह सांसदों की हुई है, ये संसदीय परंपराओं के विपरीत है, संसदीय नियमों के खिलाफ है और पूरी तरीके से गलत है।
लेकिन बाजवा साहब और आप तो उस लिस्ट से बाहर हैं और लोग ये कह रहे हैं कि ये चार उस, उस कैटेगरी में आ जाए ताकि उनको फ़ायदा मिले पंजाब इलेक्शन में।
देखिए, ऐसा है कि आ, किसानों के मुद्दे पे मैंने जब ये काला कानून आया था उस वक्त भी विरोध किया था। आपको याद होगा कि संसद के इतिहास में पहली बार हुआ कि संसद के परिसर में बैठ के हम लोगों ने धरना दिया पूरी रात, निलंबित भी हुए थे, मार्शल से घसीट के बाहर भी किया गया था, नारेबाजी, माइक भी तोड़ा था। तो मैंने कहा भाई आ, आप किसानों की हड्डियां तोड़ रहे हैं, मैंने माइक तोड़ दिया तो कौन सा गलत काम किया? और आप मुझे बताइए, आज एक साल के बाद हम सही साबित हुए ना, देश के प्रधानमंत्री गलत साबित हुए, ये सरकार गलत गलत साबित हुई, सड़क पर बैठा हुआ लाखों किसान वो सही साबित हुआ। वो क्या कह रहे थे आपसे कि आप ये काला कानून मत बनाइए।
आपने पूंजीपतियों के दबाव में अपने चंद मित्रों को फायदा पहुंचाने के लिए काला कानून इस देश में लाने का काम किया, जिसकी वजह से एक साल तक सड़क पे आंदोलन चला, आजादी के बाद सबसे बड़ा आंदोलन।
लेकिन मोदी साहब ने ये कहा कि बातों को जिन चीज़ों के लिए किसानों के लिए उन्होंने लाया था, ये तीन लॉ जिनको आप काला कानून कह रहे हैं, उन्होंने ये कहा कि हमारे लोग, हमारे मिनिस्टर्स लोगों को समझा नहीं पाए और उस कंफ्यूजन की वजह से गुमराह किया congress ने, बाकी रीजनल पार्टीज ने लोगों को गुमराह किया, इसलिए ये मसला खड़ा हुआ।
देखिए मैं जी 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 मैं उनसे पूछना चाहता हूं, आपने इस बिल में लिखा क्या है? कभी पढ़ा, कभी बहस की? आपने इसमें लिखा है असीमित भंडारण की छूट, यानी कि जमाखोरी को, कालाबाजारी को, महंगाई को आपने लीगलाइज किया। जमाखोरी कौन करता है इरफान जी? जमाखोरी कोई सामान्य किसान नहीं करता, बड़े-बड़े पूंजीपति करते हैं। आपने इसमें बड़े कोल्ड स्टोरेज बनाने, बनाकर और असीमित भंडारण की छूट दे दी। सस्ते में गेहूं, सस्ते में चावल, सस्ते में दाल, सस्ते में सारे अनाज खरीदे जाएंगे किसानों से, उसको बड़े-बड़े कोल्ड स्टोरेज में रखा जाएगा, भंडारण किया जाएगा और जब बाजार में उस चीज की कमी हो जाएगी तो महंगे दामों पर बेचा जाएगा। इसका मतलब इस बिल ने कालाबाजारी, महंगाई और जमाखोरी तीनों को बढ़ावा देने का काम किया। दूसरा, इस बिल में आपने लिखा कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। दुनिया के जिन देशों में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है उनका इतिहास आपने पढ़ा, जाना क्या हालत है आज उनकी। आपने हिंदुस्तान में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की बात कह दी, पांच हजार, दस हजार, बीस हजार एकड़ जमीन किसानों से अधिग्रहित करके जो पूंजीपति लेगा उसमें अपने हिसाब से पैदावार करेगा। मान लीजिए तीन साल में एक किसान का कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाता है, उसकी दो बीघे जमीन है उसमें, वो पहुंचेगा भाई हमारी जमीन वापस दो। वो कहेगा साहब यहां तो घर बन गया, यहां नाले बन गए, यहां सड़कें बन गई, यहां गोदाम बन गया। ये तो बहुत बड़ी योजनाएं हैं ना। पांच हजार, दस हजार एकड़ की जमीन अधिग्रहित करके उसको तार से घिरवा के बाहर सिक्योरिटी गार्ड खड़ा कर दिया जाएगा, आप खुद अपनी जमीन में किसान घुस नहीं सकता। तीसरा, आपने मंडी की व्यवस्था खत्म कर दी। आप कह रहे हो देश का कोई भी किसान कहीं भी जाके बेच सकता है, सुल्तानपुर का आदमी जाएगा नागपुर बेचने, अरे उसको तुम सुल्तानपुर में तो दे ही नहीं पा रहे हो कुछ। अपने अपने जिले में जहां पे मंडी है वहां तो उसको दाम दे नहीं पा रहे हो, आप कह रहे हो देश के किसी हिस्से में जाके बेच। तो ये लफाजी की बातें करने से कुछ नहीं होता। स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट आ चुकी है, सी टू प्लस फिफ्टी परसेंट के फॉर्मूले से एमएसपी दीजिए आप।
आप हिंदुस्तान के किसान को सुविधाएं देते नहीं। कृषि क्षेत्र में जहां पर 60 से 70 प्रतिशत लोग जिस क्षेत्र के ऊपर उनका जीवन निर्भर है, उस क्षेत्र को बढ़ाने के लिए कोई काम करते नहीं आप। छियालीस प्रतिशत रोजगार जिस कृषि क्षेत्र से पैदा होता है, उस क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए कोई योजना है नहीं आपके पास। खाली उनका गला दबा के, उनकी जमीनें अधिग्रहित करके, उनके ऊपर महंगाई, जमाखोरी और कालाबाजारी की व्यवस्था आप लाना चाहते हैं। यही था ये बिल, इसके अलावा कुछ नहीं था। ये चंद पूंजीपतियों के लिए बनाया गया बिल था, इस देश के करोड़ों किसानों के खिलाफ बिल था। और मोदी जी को मैं कहना चाहूंगा, समस्या ये नहीं थी कि किसानों को बिल समझ में नहीं आया, समस्या ये थी कि किसानों को बिल समझ में आ गया। अगर आपकी नोटबंदी की तरह किसान इस बार धोखा खा जाता, उसको समझ में नहीं आता, तो वो बड़े नुकसान में जाता।
नहीं तो इस अचीवमेंट को जो वापस लिया गया, इसको स्क्रैप किया गया, इसमें आप क्रेडिट किसानों को देते हैं या रीजनल पार्टीज को देते हैं या congress?
देखिए, सबसे बड़ा क्रेडिट किसानों को है।
हम्म।
हिंदुस्तान के प्रख्यात समाजवादी नेता हुए डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, और लोहिया जी ने कहा था, सड़क खामोश हो गई तो संसद आवारा हो जाएगी। तो इस देश की संसद को आवारा होने से बचाने के लिए सड़क की आवाज़ को जीवित रखना पड़ेगा। और मुझे लगता है कि देश के अंदर जो इतना बड़ा आंदोलन चला, एक साल तक जो आंदोलन चला, उसके दबाव में और ख़ास तौर से uttar pradesh के चुनाव के दबाव में इन्होंने ये काला कानून वापस लेने की बात कही है। बताइए आप, एक साल तक आंदोलन चलता रहा, साढ़े सात सौ से ज़्यादा किसान शहीद हो गए। आपने उनको मवाली कहा, आतंकवादी कहा, पाकिस्तानी कहा, खालिस्तानी कहा, देशद्रोही कहा, कैसे कैसे शब्दों से नवाजा हुआ।
संजय जी, मैं उसी पे आ रहा था कि ये 700 का आप जो फिगर बता रहे हैं, किसान बहुत दुखद है कि वो मारे गए। आ, आप लोगों ने बहुत ही एक प्रो एक्टिव एटीट्यूड के साथ जो फौज हमारे मारे गए हैं, जो वापस आते हैं, आप लोगों ने कंपनसेशन दी। आपकी पार्टी कंपैशनेट है, मैं मानता हूँ इस बात को। तो क्या आप लोगों ने भी कुछ ऐसा सोचा है कि किसानों के लिए कुछ किया जाए?
देखिए, निश्चित रूप से हमारी सरकार लगातार संवेदनशील रही है और केजरीवाल जी ने पहले दिन से किसानों का साथ दिया। एक एक कार्यकर्ता हमारा सड़क से लेकर सदन तक हम लोगों ने किसानों का साथ दिया। जहां तक मुआवजा की कोई नीति देने की बात है, अभी केंद्र सरकार से हमारी मांग है कि जो किसान शहीद हुए हैं उनके लिए एक मुआवजा घोषित करें, राहत घोषित करें। जिन राज्यों के किसान शहीद हुए हैं उन उन राज्यों में भी वहाँ की राज्य सरकारें उनके लिए राहत की घोषणा करें, उनको सहायता देने की बात करें। और एक शहीद स्मारक बनना चाहिए उन किसानों की याद में जिन्होंने इस आंदोलन के लिए अपने प्राणों की आहुति दी है।
केजरीवाल साहब का जहां तक सवाल है, निश्चित रूप से वो पहले दिन से किसानों के साथ खड़े रहे हैं और आगे भी खड़े रहेंगे।
संजय जी, केजरीवाल साहब ने बिल्कुल कहा कि stop all flights which are coming from infected areas. आपको क्या लगता है कि गवर्नमेंट इस पे कितना सीरियस है? पहली बात। दूसरी बात, आपने पार्लियामेंट में भी इस बात को, इसका जिक्र किया कि इमीडिएटली इस पे बात हो और उस चीज़ को प्रोएक्टिव एटीट्यूड के साथ किया जाए, क्योंकि सेकेंड वेव में आपने देखा था और जिस हिसाब से हर बार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ने कहा इस बात को, अब आपका क्या है, मतलब गवर्नमेंट क्यों नहीं एक्टिवली इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर रही?
देखिए, इसके पीछे सबसे बड़ी वजह यह है कि ये जब समस्या दरवाजे पर खड़ी हो जाती है तब कुंभकर्ण की नींद से जागते हैं। और अरविंद केजरीवाल जी पहली लहर भी जब आई थी तो उन्होंने सारे वो फैसले जो इस वायरस के रोकथाम के लिए होते हैं, देश के अगर किसी हिस्से में सबसे पहले लिया गया तो दिल्ली ने उस ओर अपना कदम बढ़ाया था। आज भी ये जो ओमिक्रॉन नया वायरस आया है, जिसकी वजह से साउथ अफ्रीका और दुनिया के कुछ देशों में तबाही की स्थिति है और बहुत तेज़ी से ये वायरस फैलता है, ऐसी चर्चा है और ऐसा रिसर्च में भी आया है। तो इसके कारण से उन्होंने सुझाव दिया सरकार को कि भाई अगर आज हिंदुस्तान में कोरोना वायरस कोई यहाँ की यहाँ का वायरस तो है नहीं, विदेशों से ही आया था, तो आप फ्लाइट्स को रोकिए और जिसके कारण से हम लोग फिर उतने बड़े संकट में ना फंसें जैसा कि पहले दो लहर में हम लोगों ने देखा है।
पांच राज्यों में चुनाव होना है, आप क्या इस चीज़ की मांग करेंगे कि चुनाव को रद्द किया जाए कि ओमिक्रॉन अगर आ रहा है, अगर थर्ड वेव जैसी कोई सिचुएशन है तो मुल्क से बड़ा चुनाव तो नहीं है?
जहाँ तक इस वायरस की बात है तो पहले तो ये कि ईश्वर से हम सब लोग ये प्रार्थना करें कि ऐसी स्थिति ना आए, और अगर आती है तो निश्चित रूप से उसमें ज़रूर चुनाव महत्वपूर्ण नहीं है, लोगों का जीवन महत्वपूर्ण है।
नहीं तो आप मांग करेंगे क्या रद्द किया जाए चुनाव, ऐसा कुछ?
ऐसी परिस्थिति आएगी तो निश्चित रूप से मांग करेंगे।
यूपी की अगर हम बात करें तो आप गए, अखिलेश जी के साथ आपकी मुलाकात हुई, क्या आपको लगता है कि what are the prospects आपकी पार्टी की? पंजाब में तो you guys are doing very well.
देखिए, uttar pradesh में पिछले डेढ़ वर्षों में तमाम जनता के बुनियादी मुद्दे हम लोगों ने उठाए और जिसमें कि भ्रष्टाचार का मामला, कई मामले हम लोगों ने उठाए। जल जीवन मिशन में हजारों करोड़ का भ्रष्टाचार हुआ। कोरोना की महामारी में 800 का ऑक्सीमीटर 5000 में खरीदा गया, 1600 का थर्मोमीटर 13000 में खरीदा गया, 8 लाख का वेंटिलेटर 22 लाख में खरीदा गया, 12000 का ऑक्सीजन सिलेंडर 55,000 में खरीदा गया। ये सारा सारा डॉक्यूमेंट्री एविडेंस और वो सब लोकायुक्त में हमने दिया और लोकायुक्त से नोटिस हुई है।
नहीं, आपके पास कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस?
दुर्भाग्य है कि उसको ज्यादा प्रमुखता से चलाया नहीं गया, दिखाया नहीं गया। लोकायुक्त ने नोटिस दी है। और इसके अलावा जिस प्रभु श्री राम की बात ये लोग करते हैं, प्रभु श्री राम के मंदिर के निर्माण के नाम पर दो करोड़ की जमीन साढ़े अट्ठारह करोड़ में खरीदी गई, भ्रष्टाचार किया गया, लोगों ने अपना पेट काट के चंदा दिया राम मंदिर के लिए, और उस पैसे में भी ये लोग चंदा चोरी कर रहे हैं। बातें करते हैं राम मंदिर की और काशी की और मथुरा की और अयोध्या की, क्या कर रहे हैं ये लोग? हमने सारे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस दिए, एक एक कागज दिए, सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की। कस्तूरबा में जब कोरोना काल में विद्यालय बंद थे, छोटी-छोटी बच्चियों के पढ़ाई के नाम पर, उनके स्टेशनरी के नाम पे, खाने के नाम पे नौ करोड़ रुपए निकाल लिया गया और उसका सारा कागजात मैंने दिया, कोई कार्रवाई नहीं। तो भ्रष्टाचार में चरम पर रही है सरकार। किसान ने अगर फसल का दाम मांगा तो उसको लाठी और आंसू गैस के गोले मिले, नौजवान ने अगर नौकरी मांगी तो उसको लाठी और मुकदमे मिले, माताओं बहनों ने अगर अपने लिए शिक्षा मित्र माताओं बहनों ने नौकरी मांगी तो आप पहली बार इतिहास में ऐसा हुआ होगा, uttar pradesh के इतिहास में सुहागिन महिलाओं ने अपने सिर मुड़वा के प्रदर्शन किए इस सरकार के खिलाफ। और अगर कानून व्यवस्था की आप बात करेंगे, आठ साल, दस साल, बारह साल की बच्चियों के साथ बलात्कार, हाथरस में गरीब की बेटी को रात में जला दिया जाता है, मनीष गुप्ता को पुलिस वाले पीट के मार देते हैं, रिक्शे वाला मोहित कुमार पीट के रायबरेली में मार दिया जाता है, सफाई कर्मचारी आगरा का अरुण वाल्मीकि पीट के मार दिया जाता है। कितनी घटनाएं गिनाऊं। प्रभात मिश्रा नाम का बारहवीं का बच्चा जिसके खिलाफ एक एफआईआर दर्ज नहीं था, उसको मार दिया जाता है। ठोको नीति पे चल रही है सरकार। हमारे गृहमंत्री जी गए थे, वो कह रहे थे साहब सोलह साल की लड़की रात में गहना पहन के सड़क पर निकल सकती है बारह बजे। तो मैंने तो कहा गृहमंत्री जी आप किसी महिला को या लड़की को सलाह मत दीजिए रात में गहना पहन के निकलने के लिए। अगर स्वयं अमित शाह जी गहना पहन के बगैर सिक्योरिटी के निकल जाएं uttar pradesh में रात को बारह बजे, लखनऊ में निकल जाएं, उनके साथ क्या होगा उनको पता नहीं चलेगा। ऐसी बातें, बड़बोली बातें करने से काम नहीं चलेगा।
इन्होंने बहुत सारे बोल्ड बातें कही हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो ये क्लेम कर रहे हैं कि इनके पास डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है। जाहिर सी बात है कि इतना बेबाक होना ख़तरे से खाली नहीं है। क्या इनको भी कोई थ्रेट मिला है? हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं Zee Salaam. हमारे साथ सीनियर आम आदमी पार्टी लीडर संजय सिंह साहब हैं। बहुत बेबाक बोलते हैं। जी हाँ, ये बहुत सारे ऐसे मुद्दे उठा रहे थे जिसको सुनकर जाहिर सी बात है किसी के भी कान खड़े हो जाएंगे। संजय जी, आप जिस तरह की चीज़ें बता रहे हैं, जो आप डॉक्यूमेंट्री एविडेंस की बातें कर रहे हैं, your own life is at risk, क्या आपको थ्रेट भी मिलता?
देखिए, पहली चीज़ तो जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मेरे पास था वो सारी शिकायतें मैंने लोकायुक्त में की है, लोकायुक्त से नोटिस भी हुई है। चंदा चोरी के मामले में मैंने एक सौ छप्पन तीन का मुकदमा दायर किया है अयोध्या की कोर्ट में, उसमें भी कार्रवाई होगी नहीं होगी तो आगे की अदालतों में जाऊंगा। अपनी ओर से जितना हमें करना चाहिए किया है हमने, लेकिन 18 मुकदमे मेरे ऊपर हुए हैं। आपके चैनल की जानकारी के लिए, दर्शकों की जानकारी के लिए बता दूं, राष्ट्रद्रोह का मुकदमा, मैं देश के सर्वोच्च सदन का सदस्य हूं, मेरे ऊपर राष्ट्रद्रोह का मुकदमा लगा दिया। एक एक दिन में नौ नौ एफ I R मेरे खिलाफ की, मेरे पार्टी का दफ्तर बंद करवा दिया। मैं घर पे नहीं था तो पुलिस वालों को भेज के पत्नी को धमकाया गया। इस तरीके की कार्रवाई एक राज्यसभा के सांसद को झेलनी पड़ती है अगर आप योगी के खिलाफ बोलते हैं तो। इसलिए दो दो तीन तीन बार धमकियां मिली, इस घर पे हमला हुआ, जान से मारने की धमकी मिली। कोई कहता मिट्टी का तेल डाल के जला देंगे, कोई कहता गोली मार देंगे, लेकिन मैं होमगार्ड लेके भी नहीं चलता, क्योंकि ऊपर वाले पे भरोसा है, जब जो होना होगा होगा, कोई चिंता की बात नहीं है। इनके भ्रष्टाचार को खोलूंगा और मैं इस देश के नौजवानों से कहना चाहता हूं, जागिए आप, आपके ऊपर हिंदुस्तान का भविष्य है। ये कैसी मानसिकता के लोग हैं आप बताइए। पिछले चुनाव में 2017 में ये स्कूल बनाने की बात नहीं करते थे, अस्पताल बनाने की बात नहीं करते थे, सड़कें बनाने की बात नहीं करते थे, बिजली पानी देने की बात नहीं करते थे। गांव-गांव में इनका एक-एक कार्यकर्ता भाजपा ही कहता था, हमें गांव-गांव में शमशान बनाना है, शमशान बनाना है, शमशान बनाना चाहते हो कि नहीं बनाना चाहते हो। आप बताइए, टीईटी का एग्जाम हुआ, 24-25 लाख स्टूडेंट्स वो बेचारे सेंटर पे बैठ के एग्जाम दे रहे थे, परीक्षा का पेपर लीक हो गया और परीक्षा रद्द कर दी जाती है। शिक्षक भर्ती की परीक्षा का पेपर लीक, टीईटी की परीक्षा का, बीएड की परीक्षा का, कितनी 2017 से पंप ऑपरेटर की परीक्षा का पेपर लीक।
लेकिन जो लोग शामिल हैं उसके खिलाफ कार्रवाई तो हो रही है।
आप बताइए ये क्या बात है?
एक नहीं अनेक परीक्षाओं के पेपर लीक हो गए, आप कह रहे हैं हम कार्रवाई कर रहे हैं। अरे वो उन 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 24-25 लाख छात्रों के बारे में सोचिए, उन अभ्यर्थियों के बारे में सोचिए। सैकड़ों करोड़ रुपए की कमाई करती है सरकार। ये एक फॉर्म भरो घोटाला हुआ है uttar pradesh में, अगर आप इसकी जांच करेंगे तो सैकड़ों करोड़ रुपए, मैं तो कहूंगा हजारों करोड़ रुपए जमा किया है पिछले दिनों जितनी परीक्षाओं के नाम पे लोगों के फॉर्म भरवाए। आप छात्रों से फॉर्म भरवाते हैं, वो ट्रेन से बस से आते हैं एग्जाम देने के लिए, किसी होटल में रुकते हैं, उसका एक परीक्षा देने में एक छात्र को कम से कम 4 से 5 हजार रुपए तो सिर्फ और सिर्फ अपना व्यय करना पड़ता है। उसके अलावा जो उसको कोचिंग आदि में जो खर्च करना पड़ता हो वो अलग बात है। और आपने कह दिया साहब पेपर लीक, हमने एसटीएफ बना दी, ये बना दिया, वो बना दिया, एसआईटी बना दी। इनकी जितनी एसआईटी बनती उसका कोई रिजल्ट नहीं निकलता। एसआईटी के रिजल्ट्स का क्या हुआ इसके लिए भी एक एसआईटी बनाने की जरूरत पड़ गई है। तो इसलिए आ, आ, मैं सबसे सिर्फ यही अपील करना चाहूंगा कि अपने और इस देश के भविष्य के बारे में सोचिए। नफरत की बुनियाद पर हिंदुस्तान नहीं बनेगा। 130 करोड़ हिंदुस्तानी जिस दिन एक साथ मिलकर काम करेंगे तब ये देश तरक्की पे जाएगा। ऐसे खाली एक दूसरे को लड़ा के, नफरत बांट के, इससे कोई भला होने वाला नहीं। वो चाहे हिंदू संगठन करें या मुस्लिम संगठन करें, किसी का भला होने वाला नहीं। और दुनिया में किसी का भला हुआ हो तो बता दो आप।
नहीं, आपको
हिटलर की राजनीति से किसी का भला हुआ हो, दुनिया के तानाशाहों का उदाहरण देख लीजिए ना आप, क्या हुआ।
नहीं तो आपको क्या लगता है कि श्री राम जो पहले थे और आज जिस हिसाब से श्री राम को प्रोजेक्ट किया जा रहा है, दोनों इमेज में कोई फ़र्क है क्या?
देखिए, मैं तो ये कहूंगा कि अगर रामचरितमानस की एक चौपाई का पालन भाजपाई कर लें तो नफरत की बात नहीं कर सकते। रामचरितमानस की चौपाई है, सब नर करहि परस्पर प्रीति, सारे प्राणी सारे लोग आपस में प्रेम से रहें, परस्पर प्रेम की भावना के साथ रहें। इसका तो पालन करते नहीं।
तो राम जी की बात नहीं,
राम राज्य की बात राष्ट्रपिता महात्मा गांधी भी करते थे, रघुपति राघव राजा राम, लेकिन उन्होंने कभी नफरत तो नहीं फैलाई। वो तो अहिंसा के पुजारी थे, उन्होंने समाज को बांटा तो नहीं, वो तो समाज की एकजुटता के लिए काम करते थे। आज वैसे विचारों की जरूरत है हिंदुस्तान को।
नहीं तो आपको क्या लगता है अभी फ़िलहाल अगर हम बात करें ममता बनर्जी की, तो बंगाल में आपने देखा क्या रिजल्ट हुआ और वो बहुत ही एग्रेसिवली हर जगह जा रही हैं, वो शरद पवार से मिल रही है और कह रही है यूपीए की कोई ज़रूरत नहीं, अब यूपीए नहीं है। तो आप लोग लेकिन उस मूवमेंट के हिस्सा नहीं हैं, अभी आपकी मीटिंग में भी बात
देखिए, ममता जी को या किसी भी राजनीतिक दल को अपना विस्तार करने का हक है, तो अगर वो अपना विस्तार कर रही हैं, जा रही हैं, अपनी विचारधारा, अपनी बातों को लोगों को समझा रही हैं, तो ये अधिकार उनको है। हम भी जा रहे हैं, हम भी गोवा में चुनाव लड़ रहे हैं, उत्तराखंड में लड़ रहे हैं, uttar pradesh में लड़ रहे हैं, हम भी चुनाव लड़ रहे हैं, पंजाब में चुनाव लड़ रहे हैं।
तो हम अपनी बात समझा रहे हैं, वो अपनी बात समझा रही हैं। जिस विचारधारा पर लोगों का यकीन होगा उनकी सरकारें बनेंगी, वो देश के लिए काम कर पाएंगे। जैसे दिल्ली का हमारा केजरीवाल मॉडल है, शिक्षा फ्री, स्वास्थ्य फ्री, बिजली फ्री, पानी फ्री, माताओं बहनों की बस की यात्रा फ्री, और उसके बाद मुनाफे का बजट। तो आ, सरकार के पास नीयत होनी चाहिए, पार्टियों के पास अच्छी सोच होनी चाहिए लोगों के लिए काम करने की, और वो काम आम आदमी पार्टी ने किया है, केजरीवाल साहब ने किया है।
ये देखा गया है कि जो congress से स्प्लिट होके गए थे, नाराज़ होके गए थे, चाहे वो शरद पवार साहब हों, चाहे खुद ममता बनर्जी हों, टीएमसी बन गया, वो एनसीपी बन गया। अब कोई ऐसा लग रहा है कि ये वापस मर्ज करेंगे और congress की नैया डामाडोल हो रही है? जो लोग congress से नाराज़ है,
अब इसके बारे में तो वही लोग जवाब दे सकते हैं, मैं कैसे बोल सकता हूँ।
आपका कोई असेसमेंट है इस पे?
मेरा कोई असेसमेंट नहीं है। राजनीति में कई बार अचानक कोई घटनाक्रम होता है तो उसके बारे में मैं नहीं कह सकता, लेकिन आ, क्या करेंगे ये लोग, ये तो इसका निर्णय तो यही लोग लेंगे, इनकी party।
What is your feedback as far as UP is concerned? आपको क्या लगता है कोई अंडर
देखिए, uttar pradesh में आ, ऐसा लगता है कि आ, दो गठबंधनों के बीच में चुनाव होगा।
हम्म।
एक भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन जिसमें अपना दल भी है और निषाद जी की पार्टी भी है, और दूसरा गठबंधन akhilesh yadav जी का गठबंधन। तो दो गठबंधनों के बीच में मोटे तौर पे चुनाव होगा, बाकी तो सारी पार्टियां चुनाव लड़ेंगी ही।
तो आपको कितने सीटें मिलने की चांसेस हैं?
नहीं, अभी उस पर कोई अंतिम बातचीत नहीं हुई है, और जब कोई अंतिम निर्णय इस दिशा में होगा तो ज़रूर आपको जानकारी देंगे। आ, अभी ज़रूर एक मुलाकात हुई थी अखिलेश जी से, आ, चर्चा एक दिशा में बढ़ी है। जब इस पे कोई अंतिम फैसला होगा तो ज़रूर बताएंगे आप।
पंजाब में आप क्या प्रोस्पेक्ट्स देख रहे हैं आपकी पार्टी का?
पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, क्योंकि 10 साल अकाली दल को और 5 साल congress को लोगों ने भोगा है, बर्दाश्त किया है, झेला है, आप कह सकते हैं। जो वादे इन लोगों ने किए, पंजाब को खोखला करने का काम किया, वादे पूरे नहीं किए, न नौकरी के वादे पूरे किए, न रोजगार के वादे पूरे किए। तो जो बुनियादी ज़रूरतें थी लोगों की, उसको पूरा नहीं किया इन्होंने।
आपने पंजाब में ड्रग्स को लेकर के, नशा को लेकर के बहुत ज़बरदस्त आपने एक एजिटेशन किया था, लोगों को बताया था, आपके ऊपर मानहानि का दावा भी लग गया था मजीठिया वाला जो केस है। तो आपको क्या लगता है अभी क्या स्टेटस है, उसमें कोई बढ़ोतरी हुई है या संभला है मामला?
देखिए, हमारे ऊपर डिफेमेशन करने का एक शौक है सबको। अंबानी जी ने मेरे ऊपर हजारों करोड़ का डिफे, अनिल अंबानी ने 5000 करोड़ का डिफेमेशन कर दिया था। इसके अलावा अभी ये यूपी में मैंने जल जीवन मिशन का घोटाला खोला, उसमें डिफेमेशन केस कर दिया। अरे तो भाई बेईमानी रोको ना।
भ्रष्टाचार रोको, बेईमानी रोको, उस पर बोलने से आप हमको कैसे रोक सकते हैं? और आप सोचते हैं कि आपके डिफेमेशन से हम रुक जाएंगे। तो मजीठिया के खिलाफ भी जो ड्रग्स के कारोबार से जुड़ा हुआ उनके उनके खिलाफ तथ्य था, जो सबूत थे और जो जगदीश भोला का बयान था, उसके आधार पर मैंने बयान दिया था, उन्होंने डिफेमेशन किया है, तो ठीक है, कोर्ट की लड़ाई चल रही है।
आपको क्या लगता है कि अभी जो पांच राज्यों में चुनाव होना है, बीजेपी कितने स्टेट में आ रहे हैं?
मुझे लगता है बीजेपी हारेगी, क्योंकि महंगाई एक ऐसा बड़ा मामला है जिससे लोग परेशान हैं, उबे हुए हैं और गुस्से में हैं। तो जिस तरह से बेतहाशा महंगाई बढ़ी, उसके वजह से लोगों में नाराज़गी है और ख़ासतौर से किसानों के साथ जो किया इन लोगों ने। देखिए, हर हर व्यक्ति कहीं ना कहीं किसानी के परिवार से जुड़ा है। हम लोग भी, हमारे भी पिताजी किसानी करते हैं, तो अब उनको आप मवाली कह रहे हो, ये कह रहे हो, तो ये तो कहीं ना कहीं दिल को चुभती है बातें। तो इसलिए मुझे लगता है कि आ, आ, जब आप चुनाव होगा तो देखेंगे कि काफ़ी संख्या में लोग इनके खिलाफ खड़े।
उत्तराखंड?
उत्तराखंड हो, uttar pradesh हो, पंजाब हो, गोवा हो, मणिपुर हो, आप देखिएगा भारतीय जनता पार्टी को लोग अपने वोट की ताकत से साफ करेंगे।
तो क्या इसको एक सेमीफाइनल के रूप में माना जाए 2024 के जो लोकसभा चुनाव?
नहीं, हर चुनाव के अपने अपने अलग समीकरण होते हैं। मैं तो ये कहूँगा कि जो इन्होंने मौजूदा समय में जो हालत इन्होंने देश की बना रखी है, उसका खामियाजा चुनाव में इनको भुगतना पड़ेगा।
चलिए, आपकी बात आपकी बात हम मान लेते हैं, लेकिन 2024 में जो चुनाव होगा, क्या आपको ऐसा लगता है कि यूनाइटेड फ्रंट टाइप का कोई एक सरकार बन सकता है जिसको कहते हैं?
आगे क्या परिस्थिति होती है मैंने देखिए, उस समय की परिस्थितियों के ऊपर निर्भर करेगा कि क्या परिस्थितियां रहती हैं, कैसे लोग चुनाव में जाएंगे।
कुछ चेहरे उभर रहे हैं, जैसे नीतीश कुमार हो गए, केजरीवाल साहब खुद हो गए, ममता बनर्जी हो गई, शरद पवार हो गए, उधर से जगन मोहन रेड्डी वगैरह, वो ये भी काफ़ी यंग टर्क्स माने जा रहे हैं। आपको क्या लग रहा है किस तरीके का समीकरण बनने वाला है?
देखिए, जनता में जिसकी
आपके आवाज़ में लोग आवाज़ मिलाने के लिए तैयार हैं क्या अभी?
देखिए जिस जनता के बीच जिसकी स्वीकार्यता बढ़ेगी वही एक विकल्प के रूप में खड़ा होगा नरेंद्र मोदी जी के सामने। तो इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। 2024 के पहले क्या राजनीतिक परिस्थिति देश भर में बनती है, तो उसके हिसाब से ही कोई तस्वीर सामने आ।
तो पंजाब में आप कह रहे हैं कि आपकी सरकार आ रही है, कौन चेहरा होगा सीएम का?
अब ये तो पार्टी का नेतृत्व तय करेगा। अरविंद केजरीवाल जी ने कहा है कि वो जल्द ही इस बारे में फैसला लेंगे।
दोबारा हम अगर कोरोना की बात करें, ओमिक्रॉन की बात करें, आपको क्या लगता है कि कितना फास्ट इस पे काम करना है, ए एस ए पी काम करने की ज़रूरत है? आप खुद दिल्ली में इसके लिए क्या?
देखिए, दिल्ली में तो केजरीवाल साहब ने कई मीटिंगें ले ली और लगातार वो सचेत भी कर रहे हैं केंद्र सरकार को कि भाई फ्लाइट्स रोकी है जिसकी वजह से यहाँ न फैलने पाए, हिंदुस्तान में केसेस न बढ़ने पाए, खासतौर से दिल्ली दिल्ली और मुंबई दो ऐसे शहर हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा फ़्लाइट्स आती हैं बाहर से, तो इसलिए यहाँ के लिए ख़तरा हमेशा बना रहता है। और हमारी अपील भी इसी बात के लिए है कि दिल्ली के लोगों का जीवन संकट में ना आए, इसलिए ज़रूरी कदम पहले ही उठाने की आवश्यकता है। जहाँ तक चिकित्सीय तैयारी की बात है तो हमारी सरकार ने कई मीटिंग्स करके इस दिशा में अपनी तैयारी शुरू कर दी है और अगर ऐसी कोई परिस्थिति आती है तो उसका सामना करने के लिए हम लोग तैयार हैं।
स्कूल या कॉलेज बंद करेंगे?
उसके बारे में फैसला लेगी सरकार।
अच्छा, तो हॉस्पिटल्स टोटली प्रिपेयर्ड है आपकी तरफ से?
लगातार इस इसके लिए काम हो रहा है। हमारे स्वास्थ्य मंत्री जी भी काम कर रहे हैं और केजरीवाल साहब ने भी कई मीटिंग्स ली हैं अभी।
Are you seeing some kind of a lockdown?
अभी अभी इस पर कुछ भी कहना जल्दबाजी होगा। पहले आ, अगर ऐसी आवश्यकता पड़ती है तो निश्चित रूप से केजरीवाल जी किसी चीज़ में विलंब नहीं करते हैं, लेकिन अभी सब ये सब कुछ कहना बहुत जल्दबाजी होगी।
आपको सपोर्ट मिल रहा है, कोऑर्डिनेशन मिल रहा है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ सेंटर से और एमएचए से?
हमेशा एक जद्दोजहद करनी पड़ती है, एक संघर्ष करना <laughs> पड़ता है। ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण भी है कि ऐसी ऐसी परिस्थितियों में भी बड़ी जद्दोजहद के बाद मदद मिल पाती है, लेकिन ठीक है, कोई बात
एलजी साहब का रवैया कुछ बदला पहले से अब?
नहीं। देखिए, एलजी साहब, मुझे नहीं लगता कि अपनी अपने ओर से कोई भी व्यक्ति कोई बाधा या अवरोध डालना चाहेगा, खासतौर से ऐसे मामलों में। लेकिन अब जहां राजनीति इन्वॉल्व हो जाती है और ऊपर के लोग आपके ऊपर दबाव डालते हैं तो कई चीज़ों में लोग चाहते हुए बन जाते हैं। तो हो सकता है कि अब उससे उनको छुटकारा मिला हो या ना मिला हो, ये तो देखने पे जब कोई परिस्थिति आएगी तभी पता चलेगा।
Thank you, thank you Sanjay ji, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे संजय साहब जो खुल करके सारी बातों पे इन्होंने चर्चा की। हमें पूरी उम्मीद है कि जिस तरीके से बेलोस ढंग से सेल्फलेसली ये काम कर रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि यूथ कम से कम इनके साथ तो ज़रूर आएगा, क्योंकि फ्यूचर का सवाल है, मुल्क का सवाल तो है ही। Thank you very much for watching Zee Salaam.
हेडलाइंस प्रेजेंट्स पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण, पेट सफा हर रोग दफा। एसोसिएट स्पॉन्सर पतंजलि गाय का देसी घी खाएं, मिलावट के जहर से अपने मासूम बच्चों व परिवार को बचाएं। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए महिलाओं की नंबर वन औषधि व टॉनिक हेम पुष्पा। एसोसिएट स्पॉन्सर सर्दी खांसी के लिए वैद्य कासकल्प चटनी। राबता करें नब्बे एक सौ अड़तीस नब्बे एक सौ अड़तीस। आदाब नाज़रीन, इस्तकबाल आपका Zee Salaam पर आपसे मुखातिब हूं मैं शाहबाज। बुलेटिन का आगाज कर रहे हैं इस वक्त की बड़ी खबर के साथ आगरा से मिल रही है, जहां पर एक ही घर के तीन लोगों की मौत से हड़कंप मच गया है। फांसी के फंदे पर लटकी मिली है शौहर की लाश और मुर्दा हालत में जमीन पर पड़ी मिली है अहलिया। साथ ही बच्ची के अस्पताल ले जाते वक्त मौत की भी खबर है, जबकि एक बच्ची की हालत नाजुक बनी हुई है। फिलहाल पुलिस ने मौके से एक सुसाइड नोट बरामद किया है। सिकंदरा थाना इलाके के शास्त्रीपुरम का यह मामला बताया जा रहा है। सनसनीखेज खबर है ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं आगरा से, जहां पर एक ही घर के तीन लोगों की मौत से हड़कंप मच गया है। फांसी के फंदे पर लटकी हुई मिली है एक शौहर की लाश और मुर्दा हालत में जमीन पर अहलिया पाई गई है, जबकि उसके बच्ची के अस्पताल ले जाते वक्त मौत हो गई है। हालांकि एक बच्ची की हालत अभी भी नाजुक बनी हुई है और मौके से पुलिस ने सुसाइड नोट भी बरामद किया है। क्या इसके पीछे की वजूहात है, ये तलाशने की जरूरत है और क्या तफ्तीश आगे बढ़ पा रही है, ये जानना भी बेहद जरूरी है। फिलहाल जो खबर मिल पा रही है उसके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि एक के बाद एक कई सारी लाशें यहां पर बरामद की गई है।
आज सुबह जब इनका नौकर आया तो योगेश मिश्रा और उनकी पत्नी दोनों यहाँ पर मृत अवस्था में थे। एक सुसाइड नोट भी था। उन दोनों को यहाँ से पंचायत पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। फॉरेंसिक जो टीम है वो भी यहाँ पर आई और डॉग स्क्वाड भी यहाँ पर आया। इसके उपरांत ये पता चला कि इनकी दो बेटियां भी जो जगदीशपुरा में इनका मकान है जहाँ रहते थे वो अचेत अवस्था में थी, उन्हें हॉस्पिटलाइज किया गया, जिसमें छोटी बेटी हॉस्पिटल में घोषित की गई है और बड़ी जो बेटी है उसका इलाज चल रहा है, अभी ठीक है। पूरे घटनाक्रम के बारे में पूरी तफ्तीश की जा रही है और अभी जब बेटी ठीक हो जाएगी तो सारी चीजें सामने आएंगी।
तो सुना आपने यहां पर किस तरीके से ये पूरा मामला, पूरा वाकया सामने आया है। सवाल ये उठता है कि आखिर इसके पीछे की वजूहात क्या है, सुसाइड नोट किस तरफ इशारा कर रहा है, ये जानना भी बेहद जरूरी होगा, क्योंकि खासतौर पर यह कहा जा रहा है कि अगर शौहर की लाश फंदे से लटकी हुई है और अहलिया जमीन पर गिरी हुई है और बच्ची की भी मौत यहां पर बताई जा रही है, दूसरी बच्ची को कहा जा रहा है कि अस्पताल के अंदर वो उसको इलाज ले जाते वक्त उसने एक ने दम तोड़ दिया और एक की हालत नाजुक बनी हुई है। ये मामला बेहद ज्यादा संजीदा है। बढ़ते आगे कुछ और खबरों की जानिब। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि अभी तक हमारी सरकार बनने के बाद पिछले सात सालों में दो लाख पिचहत्तर हजार सीसीटीवी कैमरे दिल्ली में लग चुके हैं। पूरी दुनिया में आज की तारीख में दिल्ली नंबर वन है और किसी शहर के मुकाबले में दिल्ली नंबर वन है।
एक इदारे ने सर्वे कराया था और उसके मुताबिक 1826 सीसीटीवी कैमरे हर एक मील के अंदर दिल्ली के अंदर लगे हुए हैं, जबकि दूसरे नंबर पर लंदन आता है जहां 1138 कैमरे फी मील लगे हुए हैं। हम सीसीटीवी के मामले में लंदन, न्यूयॉर्क, पेरिस से भी बहुत आगे हैं। सीएम केजरीवाल ने कहा कि हमारे मुल्क में दूसरे नंबर पर चेन्नई आता है। जब से ये कैमरे लगे हैं तब से ख्वातीन की सिक्योरिटी में इजाफा हुआ है। इससे जराइम सॉल्व करने में पुलिस को बहुत मदद मिल रही है, क्योंकि सीसीटीवी कैमरे में जुर्म पकड़ा जाता है। अब एक लाख चालीस हजार सीसीटीवी कैमरे और लगाए जाएंगे और इसके बाद दिल्ली में कुल चार लाख पंद्रह हजार सीसीटीवी कैमरे हो जाएंगे। केजरीवाल ने कहा है कि दिल्ली में सीसीटीवी कैमरे लगाने में मरकजी हुकूमत ने बहुत रुकावट डाली थी। केजरीवाल ने कहा है कि उम्मीद करते हैं कि इतने सारे कैमरे लगने के बाद दिल्ली के लोगों की सिक्योरिटी बढ़ेगी और दिल्ली में लोग खुद को महफूज महसूस करेंगे।
दिल्ली में अभी तक हमारी सरकार बनने के बाद पिछले सात साल में दो लाख पचहत्तर हजार सीसीटीवी कैमरे पूरे दिल्ली में लग चुके हैं। कोने कोने में, सड़कों पे, पब्लिक प्लेसेस में, आरडब्ल्यूएस में, कॉलोनीज़ में, मोहल्लों में, गलियों में, स्कूलों में दो लाख पचहत्तर हज़ार सीसीटीवी कैमरे लग चुके हैं। पूरी दुनिया में आज की डेट में दिल्ली नंबर वन है। पर स्क्वायर किलोमीटर कितने कैमरे हैं किसी शहर में, इसमें दिल्ली पूरी दुनिया में नंबर वन है। डेढ़ सौ शहरों का एक संस्था ने सर्वे कराया था, उसमें दिल्ली नंबर वन है। पर स्क्वायर मील में दिल्ली में 1826 कैमरे हैं, ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं। 1826 कैमरे दिल्ली में पर स्क्वायर माइल, पर स्क्वायर मील। नंबर टू पे लंदन आता है, 1138 कैमरे हैं लंदन में, मतलब बहुत दूर है। सेकंड प्लेस लंदन की है बहुत। तो हम London, New York, Singapore, Paris, इन सबसे दिल्ली आगे है, बहुत आगे है, मतलब कोई कंपैरिजन ही नहीं है। दिल्ली बहुत आगे है। सीसीटीवी कैमरे इतने लगा चुके हैं हम दिल्ली में। हमारे देश में देखें तो सेकंड नंबर पे चेन्नई आता है दिल्ली के बाद, और चेन्नई से तीन गुना ज़्यादा कैमरे हैं हमारे दिल्ली में। मुंबई से ग्यारह गुना ज़्यादा कैमरे हैं दिल्ली में। जब से ये कैमरे लगाए हैं उससे महिलाओं की सुरक्षा में इजाफा हुआ है, महिलाएं सेफ फील करने लगी हैं। और दूसरा, ओवरऑल पुलिस को अब अपराध सॉल्व करने में बहुत मदद मिलती है, क्योंकि जहां भी कोई अगर अपराधी जाता है तो उसकी सीसीटीवी में फुटेज आ जाती है, तो अपराध सॉल्व करने में पुलिस को बहुत मदद मिलती है।
आज मैं खुशखबरी आपके लिए ये लेके आया हूँ कि हम एक लाख चालीस हज़ार कैमरे और लगाने जा रहे हैं दिल्ली में। दो लाख पचहत्तर हज़ार लग चुके हैं, एक लाख चालीस हज़ार और लगाने जा रहे हैं। फेज़ टू कैमरे लगाने का शुरू हो रहा है। इसके बाद दिल्ली में टोटल चार लाख पंद्रह हज़ार कैमरे हो जाएंगे। तो जैसा मैंने बताया ऑलरेडी हम नंबर वन हैं, इसके बाद तो हम बहुत ज़्यादा पूरे दिल्ली में कैमरे हो जाएंगे।
उधर लखनऊ में आलमी यौम माजूर पर आज डॉक्टर शकुंतला मिश्रा कौमी बद आबादकारी बाज़ाबादकारी यूनिवर्सिटी में रियासती सतह पर अवार्ड तकरीब मुनक़िद की गई है। प्रोग्राम में cm yogi ने शिरकत की और अवार्ड तकसीम प्रोग्राम में cm yogi ने माजूरों के लिए अहम काम करने वाले अफराद और इदारों को रियासती एजाज़ से सरफराज किया। इस दौरान cm yogi ने यहाँ पर चौदह माजूरों को भी एजाज़ दिया है और साथ ही इस दौरान cm yogi ने कहा कि इदारे माजूरों को सरकार की स्कीमों से जोड़ें, पैरालंपिक खिलाड़ियों को मदद मिले तो खिलाड़ी और बेहतर करेंगे। सीएम ने कहा कि पैरालंपिक खिलाड़ियों को हमने एजाज़ दिया है, अब हम हर ज़िले में मुफ्त मोटराइज्ड ट्राईसाइकिल देंगे।
भारत सरकार के सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के साथ मिलकर के हरेक जनपद में दिव्यांगजनों के लिए कृत्रिम अंग उपकरण वितरण के विशेष कार्यक्रम भी आयोजित कराए। वर्तमान में हम उन तमाम दिव्यांगजनों को जिनके पास मोटराइज ट्राईसाइकिल नहीं थी, उन्हें मोटराइज ट्राईसाइकिल देने की कार्रवाई को आगे बढ़ा रहे हैं और हमने सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के साथ संवाद बनाकर के प्रयास प्रारंभ किया है कि लगभग हर जनपद में 100 मोटराइज ट्राईसाइकिल प्रदेश के अंदर वितरण के लिए उपलब्ध करवाई जाए और इस पर कार्रवाई युद्ध स्तर पर चल रही है।
लखनऊ के ग्लोबल पार्क में मुनक़िद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के यौम पैदाइश प्रोग्राम में शिरकत के दौरान सीएम ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सलाम किया और प्रयागराज में national law university Rajendra Prasad के नाम पर होने की बात कही है। बता दें कि प्रयागराज में नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी बन रही है, जिसे सरकार ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नाम पर बनाने का फैसला किया है।
भारत माता के इस महान सपूत, भारत के संविधान सभा के अध्यक्ष और देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के श्री चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। जय हिंद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का व्यक्तित्व बहुत विराट था, वे महान थे।
और अपनी महानता के कारण ही आज उनके जन्म दिवस को सरकार ने इस बात को यहां पर तय किया है कि uttar pradesh के अंदर बनने वाला हमारा नया नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी का नाम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के नाम पर होगा और वह कार्य हमने प्रयागराज में प्रारंभ कर दिया है।
उधर लखनऊ में मुनक्किद गति शक्ति नेशनल मास्टर तकरीब में cm yogi ने शिरकत की, जहां पर उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि गति शक्ति से इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूती मिलती है। हमारी हुकूमत तीन लाख करोड़ की तजवीज़ को ज़मीन पर उतार रही है। और इसके साथ ही सीएम बोले कि यूपी में बीते साढ़े चार साल में एक भी दंगा नहीं होने से भी हमें फ़ायदा मिला है। हमने पूरे निज़ाम को बदलने का काम किया है। साढ़े चार साल में नौ एयरपोर्ट काम करने लगे हैं। इसके साथ ही यूपी की मईशत को मजबूत बनाने में एक्सप्रेस वे मददगार रहा।
यहाँ के राजस्व को बढ़ाने में और फिर प्रदेश के अन्य कार्यक्रमों को आगे बढ़ाने का कार्य किया। प्रदेश की बेहतर कानून व्यवस्था ने इसमें एक बड़ा योगदान दिया। 2015-16 में uttar pradesh ease of doing business में चौदहवें स्थान पर था और आज मुझे बताते हुए प्रसन्नता है कि समयबद्ध ढंग से किए गए प्रयासों का परिणाम है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में uttar pradesh नंबर दो स्थान पर देश के अंदर वर्तमान में है।
झांसी में एसपी सदर akhilesh yadav ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर योगी सरकार पर जोरदार हमला बोला। akhilesh yadav ने कहा कि बीजेपी की सरकार सिर्फ नाम बदलने का काम कर रही है और इस बार आवाम नाम बदलने वालों को बदल देगी। इसके साथ ही भगवान कृष्ण वाले बयान पर अखिलेश ने कहा कि भगवान कृष्ण हम सबके हैं। akhilesh yadav ने कहा कि बुंदेलखंड के अवाम ने बीजेपी को जमकर वोट दिए थे, लेकिन उन्हें बदले में कुछ नहीं मिला। डबल इंजन की सरकार ने बुंदेलखंड के लिए कुछ नहीं किया।
ये नाम बदलने वाली राजनीति और काम दूसरों का अपना बताने वाले लोग, नाम बदलने वालों को जनता बदल देगी और बदलाव की जो लहर चली है, बदलाव की तरफ जनता चली है, इनको uttar pradesh से हटाने का काम करेंगे। 100 से 112 कर दिया, 100 से 112, 100 से 112 से कौन सा लाभ पहुंच गया? तुष्टीकरण की राजनीति है ये, तुष्टीकरण नहीं, ये दूसरों पे आरोप लगाते थे तुष्टीकरण का, ये तुष्टीकरण नहीं, ये दुष्टीकरण है, ये दुष्टीकरण है, दुष्टीकरण। भगवान कृष्ण हम सबके हैं, कोई ऐसा नहीं यहाँ होगा पंडाल में या यहाँ, यहाँ पर जो भगवान कृष्ण को नहीं मानता। हम तो इतना ही जानते हैं कि भगवान को वही याद करता है जो तकलीफ और परेशानी में होता है।
उनको इतनी परेशानी तकलीफ है कि जनता ने मन बना लिया है, जनता ने मन बना लिया है, किसान ने, नौजवान ने, व्यापारी ने मन बना लिया है, इनका सफाया होगा।
खबरें भी और भी है नाजरीन, फिलहाल यहाँ वक्त हो गया है मुख्तसर से वक्फे का, जल्द हाजिर होंगे। कोरोना वायरस को लेकर सबसे बड़ी खबर का रुख कर रहे हैं। कोरोना का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन हिंदुस्तान में भी पहुंच गया है। हिंदुस्तान में इसके दो मरीज मिले हैं और दोनों ही कर्नाटक के हैं। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि इन दोनों लोगों से कोरोना का नया वेरिएंट कितने लोगों तक पहुंचा है और अभी उन सभी के हालत कैसी है।
हिंदुस्तान की हुकूमत और अवाम को जिस बात का खौफ था, आखिर वो बात हो ही गई। बेंगलुरु में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के पहले दो मरीज मिले। वजारत सेहत ने इस बात की तस्दीक की तो हर कोई ये जानकर परेशान है। सबसे बड़ा सवाल है कि इन दो मरीजों से ओमिक्रॉन कहां-कहां तक पहुंच चुका होगा।
भारत में ओमिक्रॉन की एंट्री के बाद सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि इन दोनों मरीजों से कोरोना का ओमिक्रॉन वेरिएंट कहां तक पहुंच चुका होगा। कर्नाटक के वजीर सेहत के सुधाकर ने इस बारे में जानकारी दी।
So one person is about 66 year old who is a South African national who has gone back. Second case is a practicing medical doctor in a government hospital, uh, about 46 year old.
Karnataka में कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट का पहला मरीज छियासठ साल का जनूबी अफ्रीका का शख्स है। ये शख्स 20 नवंबर को बेंगलुरु आया और यहीं एयरपोर्ट पर इसका सैंपल लिया गया। सेल्फ आइसोलेशन में रखने के तीन दिनों बाद यानी 23 नवंबर को इसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई। इस शख्स के 24 प्राइमरी कॉन्टैक्ट मिले, जबकि 240 सेकेंडरी कॉन्टैक्ट की पहचान की गई। फिलहाल सभी की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। वहीं बेंगलुरु में मिले ओमिक्रॉन वेरिएंट के दूसरे मरीज छियालीस साल के एक डॉक्टर हैं। इनकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं मिली है। इस मरीज के तेरह प्राइमरी कॉन्टैक्ट मिले हैं, इनमें से तीन पॉजिटिव मिले हैं, जबकि इस मरीज के सेकेंडरी कॉन्टैक्ट में 205 मरीज मिले हैं और इनमें से दो की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। पांचों लोगों को वैक्सीन की दोनों डोज लगी हुई हैं। उनकी रिपोर्ट जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजी गई है। कर्नाटक के वजीर आला बसवराज बोम्मई ने कल मरकजी वजीर सेहत मनसुख मंडाविया से भी बात की। तमाम कोशिशों के बीच
Uh, our duty is now to see that uh, uh, not only these two persons, otherwise also uh, to track and trace such uh, strains wherever it is found and their contacts. We are already doing the tracking and tracing of international uh, travelers.
इस वक्त भारत के सामने सबसे बड़ा चैलेंज मरीजों को ट्रेस करना है, क्योंकि टेस्टिंग और ट्रीटमेंट के हमारे यहाँ पूरे इंतजामात हैं। हम दो बार इस पोशीदा दुश्मन को हरा चुके हैं। उम्मीद ही नहीं, पूरा भरोसा है कि इस बार भी हम जीतेंगे। Bureau report, Zee Media.
और फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए इजाजत, आप देखते रहिए Zee Salaam.